हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल by study के अंदर। दोस्तों, हम पढ़ रहे थे rajasthan के अंदर 1857 की क्रांति। rajasthan में 1857 की क्रांति पढ़ रहे थे दोस्तों हम। हमने अभी तक पढ़ाया क्या क्या पढ़ा था वो चीज़ें एक बार देख लेते हैं। तो 1707, 1707 के अंदर जब औरंगजेब की मृत्यु हो जाती है तो केंद्रीय सत्ता का पतन हो जाता है दोस्तों, और जो सभी रियासतें थी वो अपना अलग अस्तित्व बनाने का प्रयास करती हैं। तो मराठों का पूरे देश के अंदर हस्तक्षेप हो जाता है। तो उसी के क्रम में आगे बढ़ते हुए rajasthan में भी मराठों का हस्तक्षेप शुरू हो जाता है दोस्तों। तो rajasthan के अंदर जो मराठों का हस्तक्षेप है 1733 में बूंदी के द्वारा शुरू होता है। उसके बाद पूरे rajasthan में जैसलमेर और बीकानेर को छोड़कर पूरे rajasthan के अंदर मराठों का हस्तक्षेप शुरू हो जाता है दोस्तों। और साथ ही साथ यदि मैं बात करूं तो ये इनके साथ पिंडारी और सामंत वर्ग भी जुड़ जाता है और लूटपाट मचा देते हैं, जिससे परेशान होकर राजाओं ने ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ सहायक संधियां की थी। और जो ईस्ट इंडिया कंपनी है उससे साथ लगभग लगभग सभी संधियां 1817-18 के अंदर हमने rajasthan ने सारी संधियां कर ली थी। लेकिन बाद में जब अंग्रेज़ों से भी परेशान हुए, क्योंकि अंग्रेज़ों ने भी जो मतलब कि जो सहायक संधि है उनके नाम पर आंतरिक हस्तक्षेप शुरू कर दिया था, तो अंग्रेज़ों से भी परेशान होने लगे थे शासक वर्ग और जो मध्यम वर्ग और जो जनता वर्ग है वो भी इनसे परेशान होने लगे थे। तो अब हम बात कर रहे थे दोस्तों 1857 की क्रांति के अंदर जो कारण थे उन कारणों की बात कर रहे थे हम। कारण है तो दोस्तों जो 1857 की क्रांति के जो प्रमुख कारण थे वो क्या-क्या थे ये देखते हैं हम। तो जो पहला कारण है ये है 1829 के अंदर सती प्रथा, जो सती प्रथा है इसे बंद कर दिया जाता है। 1832 के अंदर दोस्तों दास प्रथा को बंद कर दिया जाता है, दास प्रथा को बंद कर दिया जाता है। और इसके अलावा जो गोद लॉर्ड डलहौजी, दोस्तों लॉर्ड डलहौजी, लॉर्ड डलहौजी की जो गोद निषेध नीति थी, ये भी उसका एक प्रमुख कारण था। इसके अलावा हम मैं बात करूं लॉर्ड डलहौजी के अलावा जो इनका लॉर्ड डलहौजी की ही मतलब कि किसी भी राज्य या रियासत पर कुशासन का आरोप लगाकर, कुशासन कुशासन का आरोप लगाकर, कुशासन का आरोप लगाकर उनसे राज्य छीन लिया जाता था। साथ ही साथ कुछ और भी नीतियां हैं जिनके बारे में हम बात करते हैं दोस्तों। तो जो सती प्रथा है भारत के अंदर पहले क्या था, कोई भी राजा महाराजा या कोई व्यक्ति मरता है, जब वो मृत्यु को प्राप्त हो जाता है तो जो उनकी विधवा जो पत्नी थी वो उन्हीं के साथ जब राजा महाराजा का दाह संस्कार किया जाता था तो उन्हीं के साथ उस अग्नि के अंदर बैठ जाती थी। तो वो सती प्रथा थी जिसे भारत की जो उस समय वो धर्म परंपरा से या संस्कारों से जुड़ा हुआ था, जिसका अंग्रेजों ने विरोध किया और उस सती प्रथा को अंग्रेजों ने बंद कर दिया, जिससे जो हम भारतीय लोग थे इन इनको मतलब दिल के अंदर इनमें ठेस पहुंचती है दोस्तों, क्योंकि ये हमारी जो प्रथा है जो स्टार्ट से चली आ रही थी, ये हमारी एक संस्कृति, हमारा धर्म प्रकार था, तो इसे बंद कर देते हैं। तो ये भी उस अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का ही प्रमुख कारण था। अब जो दास प्रथा है दोस्तों, 1832 के अंदर इस दास प्रथा को भी बंद कर देते हैं। अब ये जो दास प्रथा थी ये क्या थी, तो विवाह के समय दोस्तों, विवाह के समय जो राजा महाराजा थे अपनी राजकुमारी या अपनी पुत्री के विवाह करते हैं तो उस पुत्री के साथ अनेक दासियों को दान में दिया जाता है या फिर उस रानी या राजकुमारी के साथ भेज दिया जाता है उसकी सेवा करने के लिए। और राज, राजा के द्वारा भी ऐसा ही किया जाता है अपने राजकुमार के लिए। तो वो दास प्रथा थी जिसको भी अंग्रेजों ने बंद कर दिया दोस्तों। इसके अलावा जो लॉर्ड डलहौजी ने गोद निषेध की जो प्रथा थी, ये गोद निषेध की प्रथा दोस्तों ये थी <coughs> कि जो किसी भी यदि राजा के संतान उत्पन्न नहीं होती है या उनका कोई उत्तराधिकारी नहीं होता है तो वो राजा किसी प्रकार को किसी अन्य व्यक्ति को या किसी अपने भाई के व्यक्ति बच्चे को या संतान को गोद नहीं ले सकता, तो उसका राज्य सीधे अंग्रेज अधिकारियों के हाथ में चला जाएगा। ये गोद निषेध की नीति थी जो लॉर्ड डलहौजी की नीति थी दोस्तों। और जो कुशासन का आरोप है ये सबसे ही खतरनाक काम था दोस्तों, कि किसी भी राजा महाराजा को ये बोल दिया जाता था कि आपसे अब ये शासन या ये राज्य नहीं चल पा रहा है, तो उस पर कुशासन का आरोप लगा दिया जाता था दोस्तों। तो ये कुशासन का आरोप था। इसके अलावा जो नाना साहब हैं, दोस्तों जो नाना साहब थे उनकी पेंशन को भी बंद कर दिया जाता है। नाना साहब की पेंशन बंद कर दी जाती है। नाना साहब की पेंशन को दोस्तों बंद कर दिया गया। इससे भी जनता के अंदर रोष, क्रोध, गुस्सा व्याप्त था। साथ ही साथ जो जो किसान वर्ग था उनसे नील की खेती करवाई जाती थी। नील की खेती करवा करवाया जाने लगा। अब ये जो नील की खेती थी दोस्तों, इससे जो कृषि भूमि थी वो अधिक बंजर होती थी या उसका नुकसान ज़्यादा होता था, क्योंकि ये दोबारा जब इसकी खेती की जाती थी, दो तीन बार फसल की जाती थी, तो वो जो कृषि भूमि थी वो लगभग लगभग बंजर हो जाती है दोस्तों। इसके अलावा भी मैं यदि मैं बात करूँ इसी के अंदर दोस्तों, जो ये कारण थे इन्हीं की हम बात कर लेते हैं आगे। तो इसका जो तत्कालिक कारण था, जो इसका तत्कालिक प्रमुख कारण था दोस्तों, दोस्तों मैं बात करता हूं इसके जो तात्कालिक कारण है उसकी। दोस्तों इसके अलावा जो कुशासन का जो आरोप था, ये कुशासन का आरोप हमारे उदयपुर की रियासत पे लगाया जाता है। इस उदयपुर की रियासत पर कुशासन का आरोप लगाकर अंग्रेज अधिकारी उनसे अपना राज्य छीन लेते हैं दोस्तों। अब बात कर लेते हैं मुख्य कारण की दोस्तों। तत्कालिक जो कारण था वो ये था कि जो पुरानी पुरानी जो बेस ब्राउन राइफल थी दोस्तों, बेस ब्राउन, पुरानी बेस ब्राउन राइफल, इसके स्थान पर नई जो राइफल आती है वो भी इसका प्रमुख कारण था दोस्तों। जो नई राइफल थी वो कौन सी थी? एनफील्ड राइफल्स, नई राइफल्स, एनफील्ड राइफल्स थी दोस्तों। अब ये भी इसका प्रमुख कारण था। वो क्यों था दोस्तों, तो इसकी मैं बात बता देता हूं आपको कि ये अफवाह फैल चुकी थी पूरे भारत के अंदर, जिसमें हमारा rajasthan भी अछूता नहीं रहा था। वो अफवाह ये थी कि जो नई जो एनफील्ड राइफल्स आई है इसके अंदर सुअर और गाय की चर्बी, सुअर व गाय, गाय की चर्बी की कारतूस बनी होती थी।
सुअर और गाय की चर्बी की दोस्तों कारतूस बनी होती थी और जिसे लोड करने के लिए मुंह के द्वारा, मुंह के द्वारा खोला जाता था दोस्तों, इसे मुंह के द्वारा खोला जाता था। तो ये इसका तत्कालिक कारण था, प्रमुख कारण था। वो क्यों था, क्यों दोस्तों, जो हम हिंदू लो, हिंदू लोग थे, हिंदू जो संस्कृति थी, हिंदू जो धर्म था, उसके अंदर सुअर और गाय की जो चर्बी थी, गाय को गौ माता माना जाता था, तो इसके चर्बी का कारतूस का बताया गया था, जिसे मुख से खोलने पर बहुत ही ज़्यादा मतलब कि हम संस्कृति से जुड़े हुए व्यक्ति थे, तो धर्म से जुड़े हुए व्यक्ति थे, इस कारण इसका विरोध बहुत ही ज़्यादा विरोध हुआ दोस्तों, पूरे भारत के अंदर इसका विरोध हुआ। अब इसके अलावा एक बात और फैल गई चारों तरफ, वो क्या थी दोस्तों कि जो आटा होता था, आटा, ये बात और फैल गई कि आटे के अंदर जो मानव हड्डी है, आटे के अंदर मानव हड्डी का चूर आने लगा, आटे के अंदर मानव हड्डी का चूर आने लगा। ये भी एक बात चारों तरफ फैल गई, सभी जगह फैल गई थी दोस्तों। तो ये जो इसका तत्कालिक कारण था, जो प्रमुख कारण था, वो तत्कालिक कारण ही था। इसके अलावा इसके जो सैन्य कारण है दोस्तों, वो और मैं बात कर लेता हूं सैन्य कारण की। सैन्य कारण दोस्तों, इसके सैन्य कारण क्या थे, तो इसकी हम बातें कर लेते हैं। तो सैन्य कारण अनेक थे, जैसे अंग्रेजों के द्वारा, अंग्रेजों के द्वारा रंग भेद करना, अंग्रेजों के द्वारा रंग भेद करना, और इसके अंदर दोस्तों भारतीय सैनिकों को, भारतीय सैनिक, भारतीय सैनिकों को ब्लैक हाउस में, भारतीय सैनिकों को ब्लैक हाउस में, और जो अंग्रेज सैनिक थे दोस्तों वो व्हाइट हाउस के अंदर निवास करते थे। अंग्रेज सैनिक व्हाइट हाउस में, अंग्रेज सैनिक थे जो व्हाइट हाउस के अंदर रहते थे और जो भारतीय सैनिक थे उन्हें ब्लैक हाउस में ठहराया जाता था। तो ये भी सैन्य कारण में था दोस्तों। इसके अलावा भारतीयों को, भारतीय सैनिकों को पदोन्नति नहीं दी जाती थी दोस्तों, यानी पद के अंदर प्रमोशन नहीं दिया जाता था। और, और सैनिकों को दोस्तों जो पेंशन थी वो भी अंग्रेज सैनिकों से कम दी जाती थी, पेंशन कम दी जाती थी अंग्रेजों से, भारतीय सैनिकों को पेंशन कम दी जाती थी अंग्रेजों से। तो इस, ये इसके कुछ प्रमुख सैन्य कारण भी थे। सैन्य कारण के अंदर और भी कुछ बातें आ जाती है जिसे हम देखते हैं कि जो पद है इसके अंदर ऐसे कम पदोन्नति दी जाती है दोस्तों, पेंशन कम दिया जाता है। अंग्रेज सैनिक दोस्तों व्हाइट हाउस के अंदर रहते हैं, भारतीय सैनिकों को ब्लैक हाउस में ठहराया जाता है। और जो रंग भेद की जो नीति थी वो भारतीयों के साथ की जाती थी। तो ये इसके प्रमुख कारण थे दोस्तों। अब मैं आगे बात कर लेता हूँ इसी में, तो rajasthan के अंदर ये तो दोस्तों इसके प्रमुख जो कारण थे वो हो जाते हैं। तो देश के अंदर दोस्तों क्रांति कब होती है? देश में क्रांति होती है दोस्तों 10 मई 1857 को। कहाँ पे हुई थी दोस्तों? तो ये मेरठ के अंदर हुई थी। 10 मई 1857 को देश में क्रांति होती है दोस्तों। अब देश के अंदर जब क्रांति हो रही है तो भारत भी इस, rajasthan भी इससे अछूता नहीं रहेगा। तो rajasthan के अंदर दोस्तों 6 सैनिक छावनियां थी, 6 सैनिक छावनियां थी दोस्तों, 6 सैनिक छावनियां थी। वो rajasthan में कौन-कौन सी थी उनकी हम बात करते हैं। तो देखिए ध्यान से देखिए एक एक करके। पहली है जो है ब्यावर, दूसरी है नसीराबाद, इन्हें इस प्रकार से लिखते हैं दोस्तों हम, ये लो। पहली है ब्यावर, दूसरी थी दोस्तों नसीराबाद, नंबर तीन की बात करूं तो एरिनपुरा। यदि मैं चार की बात करूं तो नीमच। नंबर पाँच की बात करूं दोस्तों तो देवली। और छह की बात करूं दोस्तों तो खैरवाड़ा, खैरवाड़ा। इस प्रकार से rajasthan के अंदर दोस्तों कुल rajasthan के अंदर दोस्तों कुल छह सैनिक छावनियां थीं। पहली है ब्यावर दोस्तों, दूसरी नसीराबाद, तीसरी एरिनपुरा, चौथी देवली, पांचवी खैरवाड़ा। तो दोस्तों rajasthan में छह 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 सैनिक छावनियां थी, कौन कौन सी थी एक बार रिपीट कर लेते हैं। बोर्ड की तरफ नहीं देखना है, डायरेक्ट रिपीट करना है। पहली है ब्यावर, दूसरी है नसीराबाद, तीसरी है एरिनपुरा, चौथी है दोस्तों नीमच, पांचवी है दोस्तों देवली और नंबर छह पे आता है खैरवाड़ा। अब ये जो छह सैनिक छावनियां थी ये कहाँ कहाँ पे स्थित थी ये हम और देखते हैं। तो जो ब्यावर है हमारे अजमेर में पड़ता है दोस्तों। ब्यावर कहाँ पड़ता है? अजमेर के अंदर। जो नसीराबाद है ये भी अजमेर में ही स्थित है दोस्तों। और जो बात करूं मैं एरिनपुरा की, तो एरिनपुरा दोस्तों पाली में पड़ता है। बात करूं यदि मैं नीमच की, तो नीमच वर्तमान में मध्य प्रदेश के अंदर पड़ता है दोस्तों, मध्य प्रदेश नीमच। देवली की बात करूं दोस्तों तो देवली टोंक के अंदर पड़ता है। जो खैरवाड़ा है वो हमारा उदयपुर में। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन यहीं से आ जाते हैं, वो क्या-क्या आते हैं कि जो rajasthan में कुल कितनी सैनिक छावनियां थी, तो rajasthan में कितनी छावनियां थी दोस्तों? छह सैनिक छावनी थी। अब वो नाम पूछता है, कभी-कभी एग्जाम्स के अंदर घुमाने के लिए वो आपको पूछता है कि इनमें से क्रम से सही है या इनमें से निम्न में से rajasthan के अंदर छावनियों के रूप में सही है, तो वो आपको चार छावनियां दे देता है दोस्तों, जिनमें से एक छावनी अलग दे देता है और वही उसका आंसर हो जाता है। नहीं है तो वो गलत आंसर, सही है तो तीन को देखना होता है हमें। तो ये छह छावनी। इसके अलावा एक क्वेश्चन और पूछता है दोस्तों कि rajasthan 1857 की क्रांति में rajasthan की कौन सी छावनी थी जो rajasthan के बाहर स्थित थी? तो दोस्तों जो नीमच जो छावनी थी ये मध्य प्रदेश की छाव, मध्य प्रदेश में स्थित थी नीमच, क्योंकि उस समय जो अलग-अलग राज्यों का निर्माण नहीं हुआ था, rajasthan मध्य प्रदेश का निर्माण नहीं हुआ था 1857 की क्रांति के समय। लेकिन वर्तमान के अंदर जो ये नीमच है जो एमपी में है, और क्वेश्चन इसी प्रकार से पूछा जाता है कि कौन सी छावनी थी जो rajasthan से संबंधित थी लेकिन rajasthan से बाहर स्थित थी। तो नीमच छावनी आ जाती है दोस्तों। इसके अलावा हम बात कर लेते हैं कि अजमेर के अंदर कुल कितनी छावनियां थी। तो दोस्तों अजमेर के अंदर दो सैनिक छावनियां थी। दोस्तों ये तो छावनी हो गई। अब मैं बात कर लूं इन छावनियों के बारे में कि जो छावनी है यहाँ कौन कौन सा रेजिमेंट थी या कौन कौन सी जो सैनिक टुकड़ी थी वो थी, तो इनके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो एक बार देख लेते हैं इनको हम, ठीक है दोस्तों। अब जो छावनियां हैं इनके बारे में हम देखते हैं। तो ये है हमारा दोस्तों rajasthan का हृदय स्थल, क्या नाम है दोस्तों? अजमेर। अजमेर के अंदर दोस्तों एक तो था ब्यावर हमारा, एक आता है दोस्तों नसीराबाद। इसके अलावा बात करूं दोस्तों यहाँ, यहाँ से तो ये नीमच आता है दोस्तों। यदि मैं बात करूं दोस्तों टोंक देवली की, तो ये देवली है। यदि मैं बात करूं खैरवाड़ा की दोस्तों, खैरवाड़ा उदयपुर में स्थित है खैरवाड़ा। इसके अलावा बात कर ले यदि हम नसीराबाद की दोस्तों, तो नसीराबाद इसी के अंदर आ जाता है। कौन सा हमारा रह रहा है इनमें? एरिनपुरा दोस्तों। तो एरिनपुरा दोस्तों यहाँ पाली में आता है एरिनपुरा। तो ये छावनियां थी दोस्तों। अब इनके अंदर कौन कौन सा जो सैनिक टुकड़ी थी उनकी बात कर रहे थे दोस्तों। खैरवाड़ा उदयपुर में है, तो उदयपुर के तो अंदर हमें पता है कौन सी जनजाति निवास करती है, भील जनजाति निवास करती है। तो उदयपुर के अंदर भील कोर रेजिमेंट थी, भील कोर रे, रेजिमेंट सैन्य टुकड़ी है उसका नाम था भील कोर रेजिमेंट। बात करूं दोस्तों एरिनपुरा, तो एरिनपुरा दोस्तों पड़ता है मारवाड़ के अंदर, जोधपुर के अंदर। तो एरिनपुरा में कौन सी टुकड़ी थी? जोधपुर लीजियन, जोधपुर लीजियन। दोस्तों यदि मैं बात कर लूं देवली की, तो नीमच की, तो नीमच के अंदर दोस्तों कोटा रेजिमेंट थी। नीमच में क्या था? कोटा रेजिमेंट या कोटा कंटिनेंट। कोटा रेजिमेंट दोस्तों नीमच के अंदर सैनिक सैनिक छावनी थी। और बात करता हूं यदि मैं देवली की, तो देवली के अंदर भी दोस्तों कोटा कंटिनेंट ही था, कोटा कंटिनेंट या कोटा रेजिमेंट।
देवली में भी यही छावनी थी। और बात करूं दोस्तों यदि नसीराबाद की, तो नसीराबाद के अंदर दोस्तों हमारी थी जो तीसवीं नेटिव इन्फेंट्री बटालियन, तीसरी नेटिव इन्फेंट्री यानी दोस्तों तीसरी जो बटालियन थी तीसवीं, ये बंगाल से आई हुई थी। एनआई मतलब तीसवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री बटालियन। ठीक है दोस्तों, ब्यावर की बात करूं मैं तो ब्यावर के अंदर मेर, क्योंकि ब्यावर में जो मेव होते थे दोस्तों, तो ब्यावर के अंदर मेर जो रेजिमेंट था वो थी दोस्तों, मेर रेजिमेंट या मेर लीजियन थी ब्यावर के अंदर। तो इस प्रकार से दोस्तों ये कुछ जो छावनियां थीं इनके अंदर सैनिकों की टुकड़ी थी। अब हम एक एक की एक बार बात कर लेते हैं। ब्यावर की बात कर ले हैं दोस्तों, तो ब्यावर के अंदर कौन सी थी? मेर रेजिमेंट। यदि मैं बात करूं दोस्तों नसीराबाद की, तो नसीराबाद के अंदर थी दोस्तों तीसवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री बटालियन। यदि मैं बात करूं दोस्तों नीमच की, तो नीमच के अंदर थी दोस्तों कोटा रेजिमेंट या कोटा कंटिनेंट। बात कर ले देवली की दोस्तों, तो देवली के अंदर भी कोटा रेजिमेंट ही थी। यदि बात करूं एरिनपुरा की, एरिनपुरा पाली के अंदर स्थित है दोस्तों। तो जो पाली है जो जोधपुर मारवाड़ के अंतर्गत आता है, तो पाली के अंदर दोस्तों जोधपुर लीजियन थी दोस्तों। और खैरवाड़े के यदि मैं बात करूं तो खैरवाड़ा उदयपुर में आता है, जहां भील कोर रेजिमेंट या भील कोर रेजिमेंट थी दोस्तों। तो इस प्रकार से जो सैनिक टुकड़ी है ये भी आ जाती है दोस्तों। अब हम बात करते हैं राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। एक बार इसे आप ध्यान से एक बार दोबारा देख लेना दोस्तों, स्क्रीनशॉट लेना है तो आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। और यदि आपको हमारा दोस्तों वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर अभी नए हैं तो चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अब इसके अंदर दोस्तों हम क्रांति की बात कर लेते हैं आगे। तो दोस्तों देश के अंदर जो क्रांति स्टार्ट हुई थी वो मैंने अभी आपको बताया है कि देश में क्रांति 10 मई अठारह सौ सत्तावन को स्टार्ट हुई थी। अब दोस्तों उस समय जो दूर संचार के माध्यम थे या फिर एक दूसरे से जो बात करने के हमारे जो साधन थे बहुत ही कम थे। इस कारण जो हमारा राजस्थान का एजीजी था, तो राजस्थान का दोस्तों एजीजी कौन था, जल्दी से बताओ कमेंट बॉक्स में के अंदर कमेंट करके दोस्तों। राजस्थान का एजीजी कौन था? तो राजस्थान का एजीजी था दो, दोस्तों George Patrick Lawrence, George Patrick Lawrence.
अब एक चीज देखिए, मैंने आप लोगों को बताया था कि rajasthan के अंदर इन्होंने अपने दो हेडक्वार्टर्स बना रखे थे, एक अजमेर था दोस्तों और दूसरा माउंट आबू था। तो अब बताओ कि जो 10 मई को देश के अंदर जब क्रांति होती है तो जो हमारा जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस है एजीजी rajasthan के, वो कहाँ पे कहाँ पे बैठे हुए थे? तो दोस्तों मैंने आपको बताया था कि 10 मई अर्थात गर्मियों का समय था, तो जो हमारे जो एजीजी थे गर्मियों के समय माउंट आबू चले जाते थे, तो ये उस समय जो एजीजी थे वो माउंट आबू में थे, माउंट आबू में थे दोस्तों। अब इन्हें इस जो देश की जो क्रांति है इसका पता चलता है एजीजी को। अब कब पता चलता है? क्योंकि दूरसंचार के माध्यम कम थे हमारे पास, तो 19 मई को पता चलता है। 19 मई 1857 को एजीजी को पता चलता है कि देश के अंदर क्रांति का बिगुल बज चुका है। तो जब इसे पता चलता है, ये उस समय माउंट आबू में थे, तो ये देखते हैं कि इन जो rajasthan के अंदर दोस्तों जो सबसे प्रमुख स्थान था अंग्रेजों का, वो हमारा अजमेर था, अजमेर दुर्ग था। अजमेर के अंदर कौन सा दुर्ग था दोस्तों? अजमेर दुर्ग। ये अजमेर दुर्ग का नाम ही शास्त्रागार दुर्ग है, या फिर अकबर का जो दुर्ग है, अकबर का जो खजाना है, वो इसी दुर्ग को कहा जाता था, अजमेर दुर्ग को। इस अजमेर दुर्ग के अंदर ही हमारे जो अंग्रेजों के तोपखाने, तोपखाना, बंदूक या फिर जो भी धन है दोस्तों, सब इसी के अंदर रखे थे, अजमेर दुर्ग के अंदर ही रखे हुए थे। तो अब ये जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस है, इन्हें डर लगता है कि कहीं rajasthan के अंदर, rajasthan के अंदर ये बटालियन जो है, अजमेर दुर्ग के अंदर जो बटालियन है, वो इस पे कहीं धावा न बोल दे। तो ये क्या करते हैं दोस्तों, इसकी मैं बात बताता हूं आपको। तो अजमेर दुर्ग के अंदर दोस्तों, ये अजमेर दुर्ग है हमारा, इस दुर्ग के अंदर उस समय पंद्रहवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री, पंद्रहवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री बटालियन थी दोस्तों। किसमें? अजमेर दुर्ग के अंदर, जो इसकी निगरानी रखती है। तो जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस को डर लगता है, उन्हें डर सताता है। किस बात का डर सताता है? वो ये है कि जो पंद्रहवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री बटालियन है दोस्तों, ये कुछ समय पहले ही बंगाल से rajasthan अजमेर दुर्ग में बुलाई गई थी। तो इन्हें डर लगता है कि कहीं ये सैनिकों के मन में भी पहले से ही क्रांति को लेकर कुछ बना हुआ तो नहीं है, और क्योंकि जो rajasthan का जो प्रमुख स्थान था अंग्रेजों का, वो हमारा अजमेर दुर्ग ही था। तो ये क्या काम करते हैं दोस्तों कि जो पंद्रहवीं जो बटालियन है, पंद्रहवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री बटालियन है, इसे अजमेर दुर्ग से हटाकर नसीराबाद भेज दिया जाता है। नसीराबाद।
इस बटालियन को जो नसीराबाद हमारी छावनी थी अजमेर के अंदर ही स्थित है, इसे यहाँ पर भेज दिया जाता है दोस्तों। तो इसे जब भेज दिया तो इसे थोड़ा सा मन के अंदर शंका उत्पन्न होती है पंद्रहवीं बटालियन को। क्यों उत्पन्न होती है दोस्तों? तो बेसिक सी बात है कि इनका मानना था कि हम हैं जो अंग्रेजों के बिल्कुल वफादार हैं, फिर भी इन्हें अंग्रेजों को हम पर शक है, तो इनके मन में भी ये शंका उत्पन्न हो जाती है। और जो यहाँ है अजमेर दुर्ग, यहाँ पर जो ब्यावर की दोस्तों जो मेर रेजिमेंट थी, अजमेर दुर्ग के अंदर ब्यावर की मेर रेजिमेंट को बुला लिया जाता है, बुला लिया गया दोस्तों। इसके अलावा गुजरात डीसा से भी अंग्रेज सैनिकों को बुला लिया, गुजरात डीसा से अंग्रेजों को बुलाया दोस्तों, अंग्रेजों को बुलाया। तो ये इस दुर्ग के अंदर जो अजमेर दुर्ग है, इसमें गुजरात डीसा से अंग्रेजों को बुला लिया, और भी जो तोप थी तोपों को मंगा लिया गया, गोले बारूदों को मंगा लिया गया और अजमेर दुर्ग के अंदर इन्हें रख के इनके अंदर गोले बारूदों को तोपों के अंदर भर दिया गया दोस्तों। तो पंद्रहवीं जो बंगाल नेटिव बटालियन थी, इस ये नसीराबाद में आ चुकी थी। तो नसीराबाद के अंदर दोस्तों पहले से एक तीसवीं तीसवीं नेटिव इन्फेंट्री बटालियन मौजूद थी। इसके अलावा एक जो बटालियन और है नसीराबाद में, वो और थी, वो थी बम्बई लार्सन्स, बम्बई लार्सन्स। इसके अलावा जो बम्बई लार्सन्स थी दोस्तों, वो भी इसी के अंदर नसीराबाद के अंदर ही स्थित थी। तो अंग्रेजों के द्वारा क्या किया जाता है, जो ये बम्बई लार्सन्स जो बटालियन थी, इसे कहा जाता है कि आप जो तीसवीं जो बटालियन है जो हमने अजमेर के दुर्ग से भेजी है, इस पे निगरानी रखो, इस पर निगरानी रखो। तो अब जो नसीराबाद छावनी थी दोस्तों, इसके अंदर एक व्यक्ति होते हैं, इसमें एक व्यक्ति थे अंग्रेज अधिकारी जिनका नाम था न्यूबरी, न्यूबरी। तो न्यूबरी से जो बटालियन थी हमारी, जो पंद्रहवीं बटालियन थी, एक सेकंड दोस्तों, ये देखिए जो निगरानी थी वो मैं, मैं बोल भी रहा हूं कि जो निगरानी है जो पंद्रहवीं बटालियन पर रखी जाती है, क्योंकि पंद्रहवीं बटालियन को ही नसीराबाद से बुलाया गया था, ठीक है, तो निगरानी इस पर रखी जाती है। तो अभी जो न्यूबरी अंग्रेज अधिकारी थे, तो पंद्रहवीं बटालियन ने इनसे सवाल किया कि सर क्या कारण है कि हमें यहाँ पे बुलाया गया है, वहां से हटाया गया है, क्या आप सभी को हम पर विश्वास नहीं था? तो जो न्यूबरी हैं वो थोड़े से घबरा जाते हैं, वो उनको कोई संतोष जवाब या संतुष्ट जवाब नहीं दे पाते हैं दोस्तों। तो नहीं दे पाते हैं तो एक व्यक्ति था बख्तावर सिंह, बख्तावर सिंह, ये पंद्रहवीं बटालियन का ही सैनिक था दोस्तों, बख्तावर सिंह। तो बख्तावर सिंह ने दोस्तों नसीराबाद छावनी के अंदर 28 मई का दिन था दोस्तों, 28 मई अठारह सौ सत्तावन का दिन था, और नसीराबाद छावनी को लूटकर जो न्यूबरी है इस पर गोली चला देता है दोस्तों, और न्यूबरी की वहीं पे मृत्यु हो जाती है। न्यूबरी की दोस्तों मृत्यु हो जाती है। और Rajasthan के अंदर भी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का बिगुल बज जाता है दोस्तों। कहां से बजता है ये बिगुल? नसीराबाद छावनी से बजता है दोस्तों। 28 मई अठारह सौ सत्तावन का दिन था दोस्तों। और जो, जो, जो सैनिक छावनी थी दोस्तों, जो सैनिक थी टुकड़ी थी, वो कौन सी थी? पंद्रहवीं नेटिव बटालियन टुकड़ी थी दोस्तों, पंद्रहवीं बटालियन। और इसी का एक जो प्रमुख सैनिक था बख्तावर सिंह, इन्होंने मुख्य रूप से और प्रमुख रूप से जो टुकड़ी का नाम आता है तो पंद्रहवीं नेटिव इन्फेंट्री बटालियन ने नसीराबाद से Rajasthan के अंदर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का बिगुल बजा दिया था दोस्तों। तो बात कर ले यदि हम इसकी, तो जब न्यूबरी की मृत्यु हो जाती है दोस्तों और इन्होंने नसीराबाद छावनी को लूट लेते हैं, तो इसके अंदर जो तीसवीं बटालियन थी, जो भी नसीराबाद के अंदर ही थी, ये तीसवीं बटालियन भी शामिल हो जाती है पंद्रहवीं बटालियन का साथ देने के लिए। कब शामिल होती है दोस्तों? तो 30 मई अठारह सौ सत्तावन को, 30 मई अठारह सौ सत्तावन को जो ये है ये भी मिल जाती है पंद्रहवीं बटालियन के अंदर दोस्तों। इस पंद्रहवीं बटालियन के अंदर तीसवीं नेटिव इन्फेंट्री बटालियन में मिल जाती है और ये दिल्ली की तरफ कूच करना आरंभ कर देते हैं दोस्तों। तो अब दोस्तों क्वेश्चन ये आता है कि Rajasthan के अंदर जो अठारह सौ, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति थी, इसका आरंभ किस छावनी से होता है? तो इसका आरंभ नसीराबाद जो छावनी थी वहां से इसका आरंभ होता है। दूसरा क्वेश्चन ये आता है कि किस सैनिक टुकड़ी ने Rajasthan में सबसे पहले अठारह सौ सत्तावन की क्रांति आरंभ की थी दोस्तों? तो सैनिक टुकड़ी थी हमारी पंद्रहवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री दोस्तों। ये सैनिक टुकड़ी थी जिन्होंने सबसे पहले नसीराबाद के अंदर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति है, इसका बिगुल बजाया था। और ये 30 मई को जब ये तीसवीं बटालियन भी जुड़ जाती हैं तो ये इन्होंने एक बहुत ही बड़ी गलती कर दी दोस्तों। गलती क्या कर दी कि ये दिल्ली की तरफ दोस्तों, दिल्ली की तरफ कूच करने के लिए पंद्रहवीं प्लस जो तीसवीं नेटिव इन्फेंट्री बटालियन है दोस्तों, ये दिल्ली की तरफ कूच करती है। दिल्ली की तरफ दोस्तों, दिल्ली की तरफ कूच करती है, जो बहुत ही बड़ी गलती थी। यदि, क्योंकि rajasthan के अंदर जो अंग्रेजों का प्रमुख केंद्र था वो मैंने आपको बताया है कि अजमेर दुर्ग था, जो खजाना था जो सारा rajasthan के अंदर अजमेर दुर्ग के अंदर ही स्थित था। यदि ये दोनों बटालियन मिलकर जो अजमेर दुर्ग था उस पर आक्रमण कर देती तो शायद rajasthan के अंदर ये क्रांति सफल हो जाती, और rajasthan में सफल हो जाती तो इस क्रांति का जो लक्ष्य है या फिर उद्देश्य है, जो परिणाम है, वो कुछ और ही होता। जो कि राज स्वतंत्रता संग्राम की तरफ पहला जो कदम था, क्या पता वो इस समय और भी अधिक सफल हो पाता। तो दोस्तों इस प्रकार से इन्होंने स्टार्ट किया था। जो पहला जो हमारा चरण था, बात कर लूँ कि नसीराबाद छावनी की, वो लगभग लगभग इसके अंदर पूरा हो जाता है। बात यदि हम करें कि देश के अंदर दोस्तों सबसे पहले, देश के अंदर सबसे पहले दोस्तों एक क्रांति 10 मई को मेरठ से स्टार्ट हुई थी, लेकिन इससे पहले भी जो कुछ एक मुख्य बात है दोस्तों वो थी कि उनतीस मार्च, उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन का दिन था दोस्तों। और बंगाल के, बंगाल की दोस्तों एक बटालियन थी पश्चिम बंगाल में दोस्तों। पश्चिम बंगाल में बटालियन के एक प्रमुख व्यक्ति थे दोस्तों, जिनका नाम क्या था दोस्तों, मंगल पांडे। सबसे पहले व्यक्तिगत रूप से बात करता हूं मैं, व्यक्तिगत रूप से ये प्रश्न आता है कि व्यक्तिगत रूप से राज अठारह सौ सत्तावन की क्रांति किनके द्वारा शुरू हुई थी या फिर किस राज्य के द्वारा शुरू की गई थी दोस्तों। तो बंगाल राज्य के द्वारा सबसे पहले मंगल पांडे ने उनतीस मई मार्च अठारह सौ सत्तावन को क्रांति की शुरुआत की थी, जिसके अंदर इन्होंने दो व्यक्तियों को, दो अंग्रेज अधिकारियों को मार गिराया था दोस्तों। एक थे मेजर बाग और दूसरे थे दोस्तों सार्जेंट ह्यूज, सार्जेंट ह्यूज। इन दो प्रमुख व्यक्तियों को मंगल पांडे ने मार गिराया था दोस्तों, गोली से इनकी हत्या कर दी थी। और 8 अप्रैल, आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को मंगल पांडे को दोस्तों फांसी दे दी जाती है। मंगल पांडे को फांसी दे दी जाती है, जो कि देश के अंदर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का या ये बात करूं कि स्वतंत्रता संग्राम का, पहले स्वतंत्रता संग्राम में सबसे पहले बलिदान या फिर अपने प्राणों की आहुति किसने दी थी, तो वो कौन थे? मंगल, मंगल पांडे थे दोस्तों। मंगल पांडे ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में बलिदान दिया था, या फिर मैं बात करूं कि पहली आहुति इन्होंने ही दी थी मंगल पांडे ने। ठीक है दोस्तों, पहली आहुति मंगल पांडे ने दी थी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में। आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को मंगल पांडे को फांसी दे दी जाती है। तो ये तो कुछ जो जरूरी कुछ मुख्य बात थी, इस वजह से मैंने आपको बता दी। अब बात कर लेते हैं, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। नसीराबाद के अंदर दोस्तों क्रांति का बिगुल राजस्थान में बज गया था, और जो राजस्थान की दोस्तों दो सैनिक छावनियां थी, दो सैनिक छावनी दोस्तों कौन कौन सी थी वो, तो उनकी मैं बात करता हूं दोस्तों। एक तो थी खैरवाड़ा दोस्तों, एक तो है हमारी खैरवाड़ा, दूसरी मैं बात करूं यदि तो दूसरी है दोस्तों ब्यावर। ब्यावर कहां पर है? अजमेर में मैंने बता दिया। एक खैरवाड़ा और ब्यावर दो छावनियां थी जहां पर सैनिक विद्रोह या फिर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का बिगुल नहीं बजता है, या यहाँ पर क्रांतियां नहीं होती है। तो अब आगे बात कर लें यदि दोस्तों, तो दूसरी दो छावनी थी जहां पे क्रांति आरंभ हुई थी दोस्तों। ठीक है, तो इसकी बात हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर दोस्तों। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ठीक है। और यदि हमारे चैनल पर आप नए हो तो चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो ये हमारा चरण था सेकंड, वो पूरा हो गया है। आगे बात करेंगे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की। मिलते हैं दोस्तों कल। जय हिंद, जय भारत।